हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज जो हम बात करने वाले हैं इस बदलते मौसम में होने वाली सर्दी जुकाम खांसी को कैसे दूर करें। दोस्तों, आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं कुछ मेडिसिन, आज इन इस वीडियो में हम इन मेडिसिन के बारे में बात करने वाले हैं। यदि आपको सर्दी जुकाम खांसी जैसी समस्या हो जाती है तो आप उसको कैसे दूर कर सकते हैं, कौन-कौन सी वो मेडिसिन है जिसके इस्तेमाल करने से जो सर्दी खांसी जुकाम की समस्या है वो बिल्कुल दूर हो जाती है। तो दोस्तों, बिना देर किए हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, सबसे पहली जो मेडिसिन है मेरे पास लीकअप टैबलेट है। दोस्तों, ये लीफोर्ड कंपनी की आती है, जेनेरिक मेडिसिन है वैसे दोस्तों, मगर रिज़ल्ट दोस्तों इसका बहुत बेस्ट रहता है। इस लीकअप टैबलेट के अंदर दोस्तों इंग्रेडिएंट है dextromethorphan है, Phenylephrine Hydrochloride है और Chlorpheniramine meleate है। ये तीन तरह के इंग्रेडिएंट इसके अंदर इस्तेमाल किए गए हैं। और दोस्तों इसकी प्राइस की बात करें तो थर्टी रुपीज़ में ये दस टैबलेट का पूरा एक स्ट्रिप आता है। दूसरी मेडिसिन जो दोस्तों हमारे पास है मॉक्स। दोस्तों मॉक्स जो है एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है। इसके अंदर जो सॉल्ट इस्तेमाल किया गया है अमोक्सिसिलिन टू फिफ्टी एम जी। ये दोस्तों एक एंटीबायोटिक सॉल्ट होता है जो कि दूर करता है बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। इसके प्राइस की बात करें तो दोस्तों फोर्टी वन रुपीज़ में ये पंद्रह कैप्सूल आते हैं। दोस्तों इन दोनों मेडिसिन को आप, आपको यदि बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, सर्दी जुकाम खांसी जैसी समस्या हुई है तो उन दोनों कंडीशन में दोस्तों ये दोनों टैबलेट आप दिन में तीन बार ले सकते हैं, एक सुबह, दोपहर, शाम। एक एडल्ट व्यक्ति है दोस्तों, एक एडल्ट की डोज बता रहा हूँ ये मैं। यदि कोई एडल्ट व्यक्ति है तो सुबह, दोपहर और शाम तीनों टाइम आपको इन दोनों में से एक एक मेडिसिन लेनी लेनी है आपको। यदि आपको सर्दी जुकाम खांसी जैसी समस्या है, नॉर्मल वाली जो सर्दी जुकाम खांसी जैसी समस्या हो जाती है उसके साथ जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है तो उस कंडीशन में आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों उसके साथ साथ क्या होता है, बहुत से लोगों को सर्दी जुकाम खांसी के साथ साथ बुखार हो जाता है। तो दोस्तों उस कंडीशन में आपको क्या करना है, आपको ये टैबलेट लेनी है। इसके अंदर निमोसलाइड है और पैरासीटामोल है। निमोसलाइड इसके अंदर हंड्रेड एम जी और paracetamol three hundred twenty five M G है। ये दोस्तों निडोलाइट पी के नाम से आती है। ये भी एक लीफोर्ड के द्वारा बनाई गई जेनरिक मेडिसिन है। तो आपको यदि सर्दी जुकाम खांसी के साथ बुखार है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको इसको भी इसी इन दोनों मेडिसिन के साथ दिन में तीन बार लेना है। दोस्तों इस वाली मेडिसिन को जो आपको लेना है, ये जो लेनी है आपको, यदि आपको बुखार है, दर्द है, बॉडी पेन है शरीर में आपके, तो उस कंडीशन में आपको इस मेडिसिन को लेना है। अदरवाइज़ आपको यदि आपको सर्दी जुकाम खांसी जैसी समस्या है तो उस कंडीशन में आपको केवल ये दो मेडिसिन काफ़ी हैं आपके लिए। दोस्तों आपको अगर ये मेडिसिन न्यूरोलाइट पी के नाम से नहीं भी मिलती है तो आप किसी अदर ब्रांड की खरीद सकते हैं। उसके अंदर निमोसलाइड और पैरासीटामोल होना चाहिए।
दोस्तों आपको ये मैंने जो तीनों मेडिसिन बताई हैं, ये जो मेडिसिन है आपको अपनी डॉक्टर के एडवाइस पर ही लेनी है, आपको खुद से बिल्कुल नहीं लेनी है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर जो एंटीबायोटिक मेडिसिन है आप इसको खुद से बिल्कुल ना लें, क्योंकि डॉक्टर के एडवाइस पर ही आप इस मेडिसिन को लें। दोस्तों इन मेडिसिन के इस्तेमाल करने से कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, आपको मतली हो सकती है, उल्टियाँ हो सकती हैं, पेट ख़राब हो सकता है। ये इसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट रहते हैं जो इस्तेमाल करने से किसी किसी पेशेंट में देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों दवाई जुड़ी छोटी मगर महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारी आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।